तो कैसे मेरे नर्सिंग और पैरामेडिकल के बच्चों, सबसे पहले ऑल ऑफ गुड मॉर्निंग, जय श्री राम। बच्चों आपको बता दें कि ABVMU के इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए के लिए हम एक एक लाए हैं। आप लोग बोलोगे सर क्या है, तो आपको भी पता है कि उन्होंने कॉलेज लॉकिंग चॉइस जो भी हुआ है उसका हो गया। उसके बाद बच्चों क्या होता है इसका नेक्स्ट, चूँकि आपको पता है कि हम ऑल इंडिया में आप लोग देखोगे तो आप बार बार बोलते हैं, आप लोग भी देख सकते हो कि प्लेलिस्ट में कि हम और, और जितने भी जगह का है हर जगह पढ़ाने के एक्सपीरियंस है या उसके बारे, बारे, बारे में बताने का। तो चलिए बच्चों आपको बता दें, चलिए बच्चों सीट अलॉटमेंट होता है। तो आप लोग बोलोगे कि sir seat allotment, seat allotment में आपको बताया भी है कि उसमें कॉलेज का आपका नाम लिखा रहता है, उस पर एक और फिर वीडियो बना भी देंगे। वहाँ पे आपको और फिर डेट भी दिया रहता है, इतना तारीख तक जाकर आपको एडमिशन करा लेना है, वो तो अलग बात हुई। लेकिन फिर भी उसके लिए देखिए मेन बात है कि टेंथ ट्वेल्व का डॉक्यूमेंट्स जो भी लगते हैं, आपका टीसी सब तो अलग लगता है, उसका डिस्क्रिप्शन में वीडियो बना लिंक डाल दिया, उसमें देख लीजिएगा क्या क्या लगता है। लेकिन सबसे जो ज़्यादा पेज फंसता है वो फंसता है आपका सर्टिफिकेट को लेकर। तो इन्होंने साफ मेंशन किया है आपका, बता दें इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यही है कि ई डब्ल्यू एस कोटा का ten percent admission provided to valid certificate for the आपका कर तहसीलदार ऑफ यूपी गवर्नमेंट। तो अगर if if you are मतलब मान लीजिए कि अगर आप जो यूपी के बच्चे हो और आपको ई डब्ल्यू एस मतलब होता है सीट मैट्रिक्स में हो सके कि एट पॉसिबिलिटी बता दे आपको कि हो सके तो आपका जो आ जाए, चूँकि आपका अगर कहीं कोटा मतलब आता है, चूँकि इन्होंने मेंशन किया है, अब इनको देना या ना देना उनका काम है, लेकिन हम तो भाई बता सकते हैं ना कि कोई भी इसका पीडीएफ का देखें तो ई डब्ल्यू एस कोटा में जो आप दस परसेंट का जो आप लोग का अगर रिजर्वेशन आरक्षण देते हैं तो उसका जो सर्टिफिकेट है वो तहसीलदार के द्वारा ही यूपी गवर्नमेंट का आपका अप्रूव होना चाहिए। ये तो बात हो गई। और सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि इन्होंने साफ मेंशन कर दिया है कि all the category should the issue of the एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस, यानी जितने पास आपके पास सर्टिफिकेट हो गए, जितने आपके पास caste certificate हो गए, एससी के हो गए, एसटी के हो गए, ओबीसी के हो गए, आपका ईडब्ल्यूएस के हो गए, या जितने भी सर्टिफिकेट जो गवर्नमेंट जो द्वारा अप्रूव किया जाता है वो आपका सर्टिफिकेट पर जो इशू डेट होता है आप लोग मिलाकर देख लीजिए वो एक अप्रैल 2000 उस पर इक्कीस के बाद का होना चाहिए। तभी आपको अगर बात करते हैं अगर रिजर्वेशन का अगर प्रॉफिट देते हैं तो आपको फ़ायदा मिलेगा, नहीं तो आपको जनरल यानी यूआर में घोषित कर दिया जाएगा। तो किस में घोषित कर दिया जाएगा? तो आपको जनरल में घोषित कर दिया जाएगा। समझ गए बच्चों? तो आपको फिर आइए अगर बाबू बच्चों आपको बता दें कि all the certificate should be issue of एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस। आपके पास जितने भी सर्टिफिकेट होगा, या एससी का सर्टिफिकेट होगा, या एसटी का सर्टिफिकेट होगा, या ओबीसी का सर्टिफिकेट होगा, या ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट होगा, एम्स नर्सिंग में भी बहुत सारे ऐसे रूल दिए हुए हैं हर जगह दे, तो उसमें जो आप लोग का इशू डेट है वो आपका किस होना चाहिए, एक अप्रैल 2021 के आफ्टर बाद का होना चाहिए, यानी दो अप्रैल से भी काम चल जाएगा, बाद का होना चाहिए। और बच्चों इसके अलावा अगर बात बता दें, अगर आपका सर्टिफिकेट caste certificate जो भी होगा या पीडब्ल्यूडी, मतलब मेरे कहने का मतलब कोई भी सर्टिफिकेट हो गया, ऑल द सर्टिफिकेट यहाँ पे लिखा हुआ है, तो वे आपका इसके बाद होना चाहिए। अगर अगर पहले का हुआ तो आपको you are unreserved में घोषित कर दिया जाएगा और आपका गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की कम चांसेस है। लेकिन अगर आप लोग इसीलिए आप लोग के पास मौका है या अगर हो सके तो रिन्यू करा लीजिए, ठीक है। तो यही आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना था कि अगर ई डब्ल्यू एस का अगर रिजर्वेशन का अगर सपोज डेट हुए अगर रिजर्वेशन के हिसाब से सीट मैट्रिक आपका सीट अलॉटमेंट करते हैं, दस परसेंट देते हैं, तो आपको तहसीलदार के द्वारा, यू पी गवर्नमेंट के द्वारा आपका वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए और जितने भी डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट हो गए आपका वो एक अप्रैल 2021 के बाद का इशू होना चाहिए। आर यू अंडरस्टैंड, समझ गए आप लोग? चलिए बताते हैं कुछ और। और चलिए बच्चों ये आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के, जो कि आपको पता है कि जब आप लोग ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनवाए होंगे तो ऐसा आपके पास दिख फॉर्मेट होगा। देखिए उन्होंने फॉर्मेट भी आपको दे दिया। और बच्चों बता दें ये आपका क्या है, आप लोग बोलोगे कि सर फॉर्मेट है। जो आपका जो इशू डेट होता है, जो आपका दिनांक होता है, मतलब जो ना होता गवर्नमेंट के द्वारा आपका, तो उसमें क्या होना चाहिए आपका एक अप्रैल एक अप्रैल 2021 के बाद का उसमें एंट्री इशू डेट होना चाहिए। तो इस प्रकार आप लोग देख सकते हैं। अगर देखिए आपका S C S C certificate जो यूपी के निवासी के लिए बच्चों के लिए भी आपका सर्टिफिकेट, मतलब जितने भी आपको डॉक्यूमेंट्स हम अभी दिखा रहे हैं, पी डब्ल्यू यहाँ पे दिख रहे हैं ना, तो सब आपको क्या होना चाहिए, इशू डेट आप लोग का एक अप्रैल 2021 से बाद का होना चाहिए। तो आप लोग थोड़ा डॉक्यूमेंट्स निकालिए अपना, जो भी सर्टिफिकेट होगा, का आपका caste certificate और ई डब्ल्यू जो भी है, इनकम जो भी सर्टिफिकेट होगा आपके पास, उसमें आप लोग देख लीजिए कि मेरा एक अप्रैल 2021 से आगे का इशू है ना, एक अप्रैल 2021 के बाद का अगर मेरे पे इशू आपका डेट चढ़ा हुआ है तो हम सही है, नहीं तो आप लोग का अच्छा भी मार्क्स है फिर भी आप लोग को यूआर में घोषित कर दिया जाएगा। और उसके अलावा बच्चों गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की बहुत ही कम चांसेस है। और कितना बच्चे बोलेंगे कि सर आवासीय भी, तो देखिए आवासीय आपको भी पता है कि पुराने भी चलते हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग कोशिश कीजिए कि न्यू हो तो आप लोग के लिए बेटर होगा, क्योंकि उन्होंने सीधे लिखा हुआ है कि ऑल सर्टिफिकेट जो है, जितने भी सर्टिफिकेट होगा ऑल सर्टिफिकेट में तो सब आ जाएगा ना कि एक अप्रैल 2021 के बाद का होना चाहिए। और आपको अगर अदर स्टेट के बच्चे हैं तो उनको भी डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगेगा, बिल्कुल लगेगा। और आधार कार्ड में अगर कोई भी दिक्कत हो तो अपना करेक्शन करा ले। तो आधार कार्ड हो गया और फोटो बनवा के फोटो सबसे रख लीजिए, रख लीजिए छः सात फोटो। उसके अलावा आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आई अगर रिपीट यही था कि सारे डॉक्यूमेंट्स आप लोग चेक कर ले कि जो आप लोग का जो का जो सर्टिफिकेट इशू है वो वन एक अप्रैल 2021 के बाद का है या नहीं। तो okay, thank you so much. और कोई भी कमेंट बताइए हमको, कोई भी दिक्कत होगा तो उसका हम प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए तैयार है। तो चैनल से जुड़े रहिए, जैसे ही आपको सीट अलॉटमेंट आएगी आपको पता है सबसे पहले देते हैं, सबसे सटीक जानकारी देते हैं और सबसे विश्वसनीय जानकारी देते हैं। तो चैनल से जुड़े रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका दिन शुभ रहे। और बच्चों आपका डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का भी लिंक डाल दिए, उसमें भी ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर भी आप लोग का जो डाउट है अपना में आप लोग पूछते रहिएगा। ओके बाय बच्चों।